दोस्तों मेरा पास है एक पुराना वाला बाइक का बैटरी और इस बैटरी को हम घर पर बहुत ही इजी तरीका से चार्ज करने वाला हूँ। अगर आपका घर पर भी पुराना वाला बाइक का बैटरी अगर पड़ा हुआ है तो उसको भी आप इजी तरीका से चार्ज कर सकती है। तो हम मेन वीडियो पर जाने का पहले आप लोग के पास एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पर नया वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को अभी से अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर हर टाइम यूजफुल वीडियो आती रहती है। तो हम चलती है मेन वीडियो पर। Welcome back दोस्तों, हम आ चुका हूं मेन वीडियो पर। तो दोस्तों इस जो पुराना वाला बाइक का बैटरी होती है ये 12 वोल्टेज की होती है। इस बैटरी को चार्ज करने के लिए 12 वोल्टेज की चार्जर होना चाहिए। तो 12 वोल्टेज का चार्जर आपको कहाँ मिलेगी? अगर आपका घर पर लैपटॉप है तो लैपटॉप का चार्जर को आप यूज कर सकते हैं, क्योंकि लैपटॉप का चार्जर जो होती है बारह वोल्टेज की होती है। तो इस लैपटॉप का चार्जर को यूज करके इजीली अपना पुराना बाइक का बैटरी को आप चार्ज कर सकते हैं। तो जैसे कि हर घर पर लैपटॉप नहीं होती है तो इसलिए हम लैपटॉप का जो चार्जर है इसको हम साइड पर रखती है। जो दूसरा मेथड है, टीवी तो हर घर पर ही है, उसका जो सेफ्टी बॉक्स है उस सेफ्टी बॉक्स का चार्जर जो है वो 12 वोल्ट की होती है। जैसे कि मेरा सेफ्टी बॉक्स यहाँ पर देख सकता है, सेफ्टी बॉक्स का जो चार्जर जो है मेरा हाथ में है, तो इस चार्जर का मदद से हम कर सकते हैं। अगर आपका घर पर भी अगर सेफ्टी बॉक्स है, अगर उसका चार्जर है तो उस चार्जर से आप कर सकते हैं। इस जो सेफ्टी बॉक्स है तो यहाँ पर जो पावर कनेक्शन होती है उस पावर कनेक्शन को यहाँ पर सेट करके हम सेफ्टी बॉक्स पर पावर देते हैं, उस चार्जर को आप यूज कर सकते हैं। लेकिन जरूर ध्यान में रखिएगा उस चार्जर 12 वोल्टेज की होना चाहिए। तो 12 वोल्टेज है क्या नहीं है उसके देखने के लिए आपको मल्टीमीटर का यूज करना पड़ेगी, नहीं तो आपको साइड पर सारे के सारे डिटेल्स लिखा रहेगी, इसको एक बार पढ़ लीजिएगा। ओके, सेफ्टी बॉक्स का जो चार्जर है इस चार्जर 12 वोल्ट की है, इसको हम कनेक्ट कर लेते हैं और इसका पावर पहले हम चेक कर लेते हैं। ओके, जो ये 12 वोल्ट का है क्या नहीं है। तो इसके लिए हमको जरूरत पड़ेगी एक मल्टीमीटर की, तो हम मल्टीमीटर भी रेडी है मेरा पास। मल्टीमीटर को हम सेट कर लेते हैं एंड इसको कनेक्ट दे देते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर 12 वोल्टेज यहाँ पर अवेलेबल है। तो इस जो चार्जर है ये बिल्कुल बारह पॉइंट फोर्टीन वोल्ट यहाँ पर आ रहा है। इस चार्जर का मदद से हम इस बैटरी को इजीली चार्ज कर सकती है। ओके, तो हम इस मल्टीमीटर को साइड पर रख देते हैं एंड अभी छोटा वाला एक फ्लेक्सिबल वायर की जरूरत पड़ेगी। ओके, इस वायर को अपना बैटरी का साथ कनेक्ट कर दीजिए। तो इस वायर को हम बैटरी का साथ कनेक्ट कर लेते हैं। देख सकता है जो मेरा फ्लेक्सिबल वायर है उस वायर को हमारा बैटरी का साथ कनेक्ट कर लिया है। अभी इस साइड वाला जो वायर है इसको पॉजिटिव एंड नेगेटिव को हमारा चार्जर का साथ कनेक्ट कर लेंगे। ओके, तो हम फटाफट से इस वायर को हम चार्जर के साथ कनेक्ट कर लेती है।
तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर पॉजिटिव एंड नेगेटिव का साथ हम कनेक्ट कर दिया है। आप देख सकते हैं यहाँ पर ऐसे करके आपको बांध लेना है। उसका पहले आपको देख लेना है इस जो चार्जर है इसका पॉजिटिव एंड नेगेटिव का साथ आपका बैटरी का पॉजिटिव एंड नेगेटिव एडजस्ट होना चाहिए। अगर आप पॉजिटिव एंड नेगेटिव को एक साथ कर देते हैं तो इस पर फायर हो सकती है, कुछ एक्सीडेंट हो सकती है, इसको थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। एंड अभी देख सकते हैं मेरा इस जो कनेक्शन है पूरी तरह से रेडी हो चुका है। अभी हमारा जो बोर्ड का स्विच है इसको हम ऑन कर देते हैं। यहाँ पर भी देख सकते हैं जो हमारा रेड कलर वाला लाइट भी यहाँ पर जल चुका है, मतलब ये अभी चालू हो चुका है। ओके, तो इस बैटरी अभी चार्ज हो रहा है। तो आपका बैटरी जितना टाइम चार्ज लेते हैं उसका हिसाब से आप चार्जिंग पर लगा दीजिए तो अपना बैटरी फुल हो जाएगी। एक छोटा सा ट्रिक्स था एंड सिंपल तरीका से पुराना वाला बाइक का बैटरी को आप इजीली चार्ज कर सकते हैं। तो दोस्तों I hope, हम उम्मीद करती हूँ जो इस ट्रिक्स को आप समझ गए होंगे। आज का वीडियो इतना तक ही है। हम उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करिए, अपना दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए। एंड ऐसा इंटरेस्टिंग एंड यूजफुल वीडियो देखना पसंद करती है तो इस चैनल को अभी से अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर हमेशा यूजफुल वीडियो आते रहती है। तो हम फिर मिलती हूँ नेक्स्ट किसी वीडियो के साथ, उसी टाइम के लिए बाय बाय।